देखिए, जगह की बढ़ती कीमतों और ज़्यादा स्पेसिंग के लिए आजकल मकान बनाने से पहले कई लोग जो है बेसमेंट का निर्माण करवाते हैं, लेकिन उनके बेसमेंट बनवाने के बाद उन्हें बहुत सी समस्या है, जैसे कि लीकेज की और डैम्पनेस की। इन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बेसमेंट बनवाते समय कुछ ऐसी बातें हैं जिनका अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप ऐसा बेसमेंट बनवा सकेंगे जिसमें ना ही आपको लीकेज देखने मिलेगी, ना ही डैम्पनेस। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल से जुड़े या न जुड़े, लेकिन अगर वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि ये जानकारी और भी लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसमें सबसे पहली बात जो आती है वो ये कि जो बेसमेंट की वॉल बनाई जाती है वो कभी भी ब्रिक की वॉल नहीं बनाई जाती है। बेसमेंट की वॉल हमेशा आरसीसी की होती है। इसका दो कारण होता है। पहला तो ये आरसीसी की वॉल ज़्यादा मजबूत होती है ब्रिक वॉल से, क्योंकि आपके पूरे मकान का लोड नीचे बेसमेंट की वॉल पर पड़ना होता है। दूसरा, ये दीवार मजबूत होने के साथ साथ पानी को रोकने में ज़्यादा सक्षम होती है। इसी कारण से जो बेसमेंट की वॉल है उसे आरसीसी की बनाई जाती है। अगर आप रेसिडेंशियल पर्पस से बनाते हैं तो इसमें आपको चार इंच से लेकर छः इंच तक के आरसीसी की वॉल, और अगर आप कमर्शियल पर्पस से बना रहे हैं तो इसमें आप नौ इंच तक की आरसीसी की वॉल बना सकते हैं, जिसमें आप एट एम एम, टेन एम एम और ट्वेल्व एम एम तक के बार छः इंच चार इंच स्पेसिंग के रूप में दे सकते हैं। तो इसमें दूसरी बात जो आती है वो ये कि अगर आप बेसमेंट बनवा रहे हैं तो बेसमेंट में सबसे पहली बात ध्यान में रखने वाली ये है कि इसके वाटर प्रूफिंग का काम आप पहले ही सुनिश्चित कर लें, जिसके लिए आपको जो वाटर प्रूफिंग की जो तकनीक है, जो कोटा स्टोन लगाकर बेसमेंट की वाटर प्रूफिंग की जाती है, केवल इसे ही अप्लाई करना है। क्योंकि आजकल बहुत से लोग ऐसे हैं जो बेसमेंट बनने के बाद में उसमें बिटमिन कोटिंग और जो डामर सीट होती है इसका उपयोग करते हैं, और कई जगह जो ब्रिक वॉल होती है उसे आउटलेट में ब्रिक वॉल बनवा करके उसमें नीरू फिनिश प्लास्टर करते हैं। तो ये जो तीनों तरीके होते हैं ये बिल्कुल ही वेस्ट होते हैं। अगर आप इन तीनों तरीकों के साथ में बेसमेंट की वाटर प्रूफिंग करते हैं तो आगे चल के आपको लीकेज की समस्या और डैम्पनेस की समस्या ये बिल्कुल देखने को ही मिलेगी। अब दूसरी एक बात इसमें यह आती है कि जो आपकी आरसीसी की वॉल होती है इसे आप कहाँ तक लेकर आएँ। जो आपका प्लिंथ लेवल है, प्लिंथ लेवल से आपको कम से कम दो या तीन फीट आपकी जो आरसीसी की वॉल है उसे ऊपर रखना है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ये बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जब इसमें आप वाटर प्रूफिंग के काम करवाएंगे, यानी कि कोटा स्टोन जो लगाए जाते हैं ये भी इसके साथ यहीं तक लगे हुए होने चाहिए, नहीं तो अगर आप वॉल की साइज जो प्लिंथ लेवल से डाउन रख देते हैं तो उसमें अंदर पानी लीकेज होने लगता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब देखिए, इसमें जो अगली बात ध्यान रखने वाली है वो ये कि कई लोग क्या करते हैं, उन्होंने बेसमेंट बनवा दिया और अंदर जो है इलेक्ट्रिसिटी के जो केबल होते हैं, जो पाइप्स होते हैं, उन्हें दबाने के लिए वो अंदर चार इंच और जो है जो ईंट की वॉल होती है, जो ब्रिक वॉल होती है, उसे बनवाते हैं।
तो इसमें आपको एक बात ये ध्यान रखनी है, अगर आप भी यही गलती करते हैं तो इसमें सबसे बड़ी समस्या ये होती है, अगर कहीं से पानी आने लगता है, जैसे कि मान लीजिए आपके बेसमेंट के अंदर अगर कहीं से पानी आता है तो आप उसका पॉइंट पकड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि आपको ये पता ही नहीं चल पाएगा कि पानी कहाँ से आता है, क्योंकि ब्रिक की वॉल ऐसी होती है वो पानी ऑब्जर्व करती और पूरी दीवार में फैलने लगता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, आपको ऐसा काम नहीं करना। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि ये एक बेसमेंट है, इसमें जो है ग्राउटिंग का काम किया जा रहा है और ये ग्राउटिंग का काम ये करता है कि जो भी बेसमेंट के अंदर जहाँ से पानी आने के पॉइंट होते हैं उनमें निप्पल जाम करके उन्हें ग्राउट कर दिया जाता है, जिससे कि बेसमेंट के अंदर पानी आना पूरी तरीके से बंद हो जाता है। तो ये तरीका तब काम करता है जब आपने अंदर ब्रिक की वॉल नहीं की हो, प्लास्टर नहीं करवाया हो। इसके पहले आप बेसमेंट के चारों तरफ पानी भरवा कर उसे अच्छे से चेक कर ले, उसके बाद इसमें प्लास्टर का काम करवाएं। अब देखिए इसमें जो अगला पॉइंट आता है वो ये कि अगर आप बेसमेंट बनवाते हैं तो आपको इसमें सम्प बनवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। देखिए सम्प इस काम में आता है, आप जो बेसमेंट का जो भी आपका पानी है, अगर कभी इसमें पानी भरते हैं या इसको आप क्लीनिंग करते हैं तो इसमें जो नालियाँ बनी होती है, ये नालियाँ सीधे सम्प से जुड़ी होती है और बेसमेंट में जो भी पानी गिरता है वो इन नालियों से होकर के जो सम्प बनाया होता है, सम्प एक प्रकार की छोटी सी टंकी होती है जिसमें जो भी क्लीनिंग का पानी है वो जाकर जमा हो जाता है और इसे मोटर की सहायता से बाहर फेंक दिया जाता है। तो ये आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है, क्योंकि कई से कॉन्ट्रैक्टर ऐसे होते हैं जिन्हें इस बात का पता नहीं होता और वो सीधे सीधे बेसमेंट बनवा देते हैं। आप जब भी बेसमेंट बनवाएं तो उसमें सम्प का निर्माण ज़रूर से ज़रूर करें। अब देखिए इसमें एक बात और ध्यान रखने वाली ये है कि बेसमेंट की जो वाटर प्रूफिंग करने का जो तरीका है, अभी हाल ही में भले ही जो इंजीनियरिंग ने है कितनी भी तरक्की कर ली हो, कैसे ही एडवांस तरीके आ गए हो, लेकिन जो कोटा स्टोन लगाकर जो पानी बंद करने का तरीका था ये आज भी उतना ही कारगर है। अब बहुत से लोग देखिए इसमें गलती क्या करते हैं कि जब भी आप बेसमेंट बनवाते हैं तो आप बेस जो करवाते हैं, जो आपका सबसे पहला स्टेप होता है वो ये कि आपने गड्ढा खुदवा दिया, उसके बाद जो बेस करते हैं, बेस करने के बाद आपको जितना भी आपका तलिया बेसमेंट का है उसमें नीचे पूरे में कोटा लगना चाहिए। क्योंकि बहुत से लोग ये करते हैं जहाँ जहाँ उनके कॉलम की कास्टिंग होने वाली होती है वो केवल कोटा स्टोन वही लगाते हैं, बल्कि ये तरीका सही नहीं होता है कि जहाँ तक आपका बेसमेंट जाता है आपको नीचे पूरी जगह कोटा लगाना ज़रूरी होता है। और जब आपकी वाल खड़ी होती है, जो बेसमेंट की आप वाल की कास्टिंग करते हैं, जब आपका ये काम आता है तो भी बाहर से पूरी पूरी दीवारों पर कोटा लग करके इसमें नीरू फिनिश प्लास्टर होना चाहिए। और जो कोटा लगे हुए हैं उसके अंदर आप हाफ इंच गैप करके उसमें निरूपनिंग करते हैं, तब जाकर अंदर जो आता हुआ पानी है वो बंद होता है। तो इस प्रकार जब आप बेसमेंट का निर्माण करते हैं तब आपके बेसमेंट में पानी भी नहीं आता है और आपका मकान कैसे भी इलाके में क्यों नहीं हो, जहाँ ज़्यादा जल भराव की स्थिति होती है वहाँ भी आपके बेसमेंट में पानी आने का कोई चांस नहीं होता।
तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।